आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कॉल बैक फंक्शंस के बारे में बताऊंगा। कॉल बैक फंक्शंस का इस्तेमाल होता है जब भी आप लोग एक फंक्शन को कॉल करना चाहते हो वंस अ फंक्शन एग्जीक्यूट्स। ये सब किस तरह से काम करता है हम थोड़ी देर में देखेंगे और उसके बाद हम लोग देखेंगे प्रॉमिस को। प्रॉमिस बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एसिंक JavaScript के अंदर, क्योंकि ये काफी कंफ्यूज किए जाने वाला कॉन्सेप्ट है JavaScript एंथुसियास्ट के बीच में। लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए बहुत ऑब्वियस बना दूंगा प्रोमिसेस को। आप लोग इस वीडियो को लाइक करना और नीचे कमेंट सेक्शन में JavaScript ओपी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स रोल द इंट्रो. तो गाइस मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और यहाँ पर वीडियो नंबर 75 का जो है मैं फोल्डर बनाने वाला हूँ और शिफ्ट राइट क्लिक करके आप लोगों को आज बताने वाला हूँ मैं कॉल बैक क्या होते हैं और प्रोमिसेस क्या होती हैं। देखो यार, अगर हम लोग बात करें कॉल बैक की, तो कॉल बैक फंक्शन सिंपली एक फंक्शन होता है जो कि एक फंक्शन के अंदर जाके जो है रन होता है। इस बात का क्या मतलब है ये मैं आप लोगों को जल्दी से बता देता हूँ। देखो, एक फंक्शन हमने अभी देखा कि रन होता है जब भी हम उसको एक आर्ग्यूमेंट देके और रन करते हैं, लेकिन यहाँ पर कॉल बैक फंक्शन एक फंक्शन को हम पास कर सकते हैं। मैं आप लोगों को नोट्स में ले जाकर इसका एक एग्जांपल दूंगा और करके दिखाऊंगा आपको ताकि बहुत ही क्लियरली समझ में आए। और फिर उसके बाद हम लोग प्रोमिसेस की तरफ चलेंगे और ये देखेंगे कि प्रोमिसेस क्या होते हैं। इससे पहले कि मैं आप लोगों को कॉल बैक और प्रॉमिस के बारे में बताऊँ, मैं आपको एसिंक्रोनस नेचर ऑफ JavaScript के बारे में बताना चाहता हूँ। अब ये एसिंक्रोनस नेचर ऑफ JavaScript क्या है? देखो यार, यहाँ पर अगर मैं इस वेबसाइट को प्रीव्यू करूं और आप लोगों को आई होप दिख रहा है ये बहुत ही क्लियरली। अगर मैं यहाँ पर लिखूं कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पर लिखूं, क्या लिखूं मैं, हैरी इज़ अ हैकर, ठीक है, तो आप लोगों को यहाँ पर हैरी इज़ अ हैकर दिख जाएगा। मैं कंसोल अगर आपको दिखाऊं तो हैरी इज़ अ हैकर यहाँ पर आ गया, नो सरप्राइज इज देयर. अगर मैं यहाँ पर लिखूँ रोहन इज़ अ हैकर और यहाँ पर स्पेलिंग ई हो जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर रोहन इज़ अ हैकर, ठीक है, ई वाला हैकर। ये दो अलग अलग हैकर होते हैं, ये बंदा हैक करता है और ये बस मतलब हवाबाजी करता है, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ मैं। अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि आप लोगों को बस ये दिखाऊंगा कि ये लाइन जो है पहले आ, आ जाएगी, उसके बाद ये वाली लाइन आएगी क्योंकि ये ऊपर है कि नीचे। अगर मैं बाई चांस इसको ऊपर कर दूँ, इसको नीचे करूँ, तो रोहन पहले आ जाएगा, हैरी बाद में आ जाएगा। तो आप कहोगे हाँ भाई जो ऊपर है वो पहले एग्जीक्यूट होगा ना, फिर नीचे वाला एग्जीक्यूट होगा। मैं कहता हूँ नहीं, हमेशा ऐसा नहीं होता है। JavaScript का एसिंक्रोनस नेचर होता है। जब भी JavaScript को कोई ऐसा फंक्शन मिल जाए जो कि एसिंक्रोनस इन नेचर है, तो वो जो है JavaScript बाद के लिए टाल देता है। अब जैसे मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ सेट टाइम आउट, ठीक है, और मैं यहाँ पर टाइम आउट डाल देता हूँ। मैंने आपको सेट टाइम आउट के बारे में बताया। सबसे पहले मैं यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग लिखूंगा, I am inside set time out, और टाइम आउट अगर मैं कर दूँ दो सेकेंड, तो आप सोचोगे कि यार पहले ये चलेगा, फिर ये चलेगा, फिर इसके बाद ये चलेगा और फिर इसके बाद यहाँ पर दी एंड ये चलेगा, ठीक है।
तो आप सोचोगे कि पहले ये प्रिंट होगा, फिर ये प्रिंट होगा, फिर दो सेकंड बाद ये प्रिंट होगा और फिर उसके बाद ये प्रिंट हो जाएगा। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होगा। पहले ये दोनों प्रिंट होंगे, उसके बाद इसको टाल दिया जाएगा, इसके एग्जीक्यूशन को टाल दिया जाएगा दो सेकंड के लिए और स्क्रिप्ट आगे बढ़ेगी, स्क्रिप्ट रुकेगी नहीं इसके दो सेकंड के लिए। ये सेट टाइम आउट फंक्शन जो है ये सिंपली ये कह रहा है कि इसको दो सेकंड बाद रन कर देना, लेकिन JavaScript के एसिंक्रोनस नेचर के कारण ये जो है रन होगा और ये जो है डेफर कर दिया जाएगा बाद के लिए। तो आपको ये दिखेगा, ये दिखेगा, ये कहेगा अच्छा तुम्हें दो सेकंड बाद रन होना है, ठीक है हो जाना। दी एंड प्रिंट होगा और दो सेकंड जैसे हो जाएंगे ये प्रिंट हो जाएगा। तो ये, ये, ये और ये ऑर्डर रहेगा जैसे कि आप देख सकते हो। तो दी एंड पहले हो गया और ये सेट टाइम आउट वाला बाद में हो गया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर कहूँ कि जीरो डिले के साथ रन होना है, ठीक है, अगर मैं इसको जीरो भी कर दूँ तब भी आप लोग देखो टू योर सरप्राइज ये सबसे एंड में हो रहा है रन। तो जब भी हम सेट टाइम आउट का इस्तेमाल करते हैं तो ये कहता है कि भाई तुम्हें जीरो सेकंड बाद रन होना है, हाँ ठीक है हो जाना, लेकिन पहले मुझे पूरी स्क्रिप्ट को रन करने दो और उसके बाद ये रन होता है, ठीक है। तो I hope कि आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। अ, हम लोग डिटेल में और इवेंट लूप के बारे में पढ़ेंगे, बट मैं आप लोगों को सिंपलेस्ट वे में समझाना चाहता हूँ इस चीज़ को, ताकि आप लोग अपने प्रोग्राम्स वगैरह बनाना शुरू कर दो। अब मैं यहाँ पर, अ, I am inside set time out two कर दूँ अगर, तो पहले ये प्रिंट होगा, फिर ये प्रिंट होगा, इसको टाल दिया जाएगा, इसको टाल दिया जाएगा, कहेगा हाँ भाई पहले स्क्रिप्ट रन हो जाए फिर देखते हैं तुम्हें। दी एंड प्रिंट होगा, फिर इसके बाद ये जीरो सेकंड बाद पहले ये आया था तो ये होगा, फिर ये होगा। तो आप देखो ये एग्जैक्ट एग्जीक्यूशन का जो है ऑर्डर है, ठीक है। विद that said हमने अभी एसिंक्रोनस प्रोग्रामिंग देखी, तो JavaScript में सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस दोनों एक्शंस होते हैं। कुछ एसिंक्रोनस एक्शंस होते हैं जैसे कि, आ, कॉन्सोल लॉग है, ये, आ, पहले प्रिंट होगा फिर ये प्रिंट होगा, ये एक एसिंक्रोनस फंक्शन है इसलिए इसको टाल दिया जाएगा बाद के लिए, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर जो है कॉलबैक फंक्शन को देखते हैं क्या है। Callback function is a function passed into another function as an argument which is then invoked inside the outer function to complete an action. क्या मतलब हुआ इस बात का? एक बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर आप लोगों को दिया हुआ है, थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पर एक लोड स्क्रिप्ट नाम का फंक्शन है जो कि स्क्रिप्ट का यूआरएल ले रहा है और कॉलबैक फंक्शन जो है वो ले रहा है, यानी कि इस फंक्शन को एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा जैसे ही स्क्रिप्ट लोड हो जाएगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमने क्या किया कि script is equal to document dot create element, एक एलिमेंट, अ, क्रिएट किया स्क्रिप्ट का, और इसके अंदर इसका जो एस आर सी है वो हमने यहाँ पर जो भी यू आर एल हमें मिला था वो डाल दिया। हमने कहा कि जैसे स्क्रिप्ट डॉट ऑन लोड हो जाए, यानी कि ये एक इवेंट है, हमने कहा कि स्क्रिप्ट जैसे ही लोड हो जाए तो आप इस कॉलबैक फंक्शन को कॉल कर दो with this script as an argument. तो ये कॉलबैक फंक्शन हमारी मर्जी का फंक्शन है, हम कुछ भी दे सकते हैं। हम चाह सकते हैं कि हम अलर्ट कर दें स्क्रिप्ट को, या फिर हम सिंपली कॉन्सोल लॉग कर दें स्क्रिप्ट को, या फिर दोनों चीज़ें कर दें। कॉलबैक फंक्शन हम जिस फंक्शन का नाम देंगे वो होगी। तो एक काम करते हैं, क्यों ना हम इस, अ, लोड स्क्रिप्ट को जो है यहाँ पर लिखें दोबारा से और समझें इस चीज़ को। तो ये जो मैंने स्क्रिप्ट डॉट जे एस बनाई हुई है, इसके नीचे मैं क्या करूँगा, जल्दी से एक फंक्शन बनाऊंगा। मैं यहाँ पर लिखूंगा कॉन्स्ट लोड स्क्रिप्ट और एस को कैपिटल कर देता हूँ, इज इक्वल टू एक एरो फ़ंक्शन, ठीक है, एक एरो फ़ंक्शन। और मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ बहुत ही जल्दी से कि आप लोग React Redux E S seven, E S seven React Redux मेरा एक्चुअली इंस्टॉल्ड होगा, इंस्टॉल्ड एक्सटेंशन में होगा, वो ये है, ये वो एक्सटेंशन है जो कि मैंने इंस्टॉल कर रखी है, आप देख सकते हो, और ये भी मैंने इंस्टॉल कर रखी है, ठीक है। तो एक है D S Z N A J E R और एक ये है, ठीक है, ये सेम नाम है ऑलमोस्ट एक्सटेंशन का, लेकिन आप इनको इंस्टॉल कर लेना। फ़ायदा क्या होता है इसको इंस्टॉल करने का कि मुझे कभी एरो फंक्शन बनाना है तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ A N F N, enter मारूंगा तो मुझे एक एनोनिमस फंक्शन मिल जाएगा। तो लोड स्क्रिप्ट क्या क्या ले रहा है, एक तो एस आर सी ले रहा है और दूसरी चीज़ ले रहा है कॉल बैक, और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने गलती से यूज़ कॉल बैक जो है वो यूज़ कर लिया, टैब दबाया तो ये React का यूज़ कॉल बैक यूज़ हो गया। बट आप कॉल बैक लिख के यहाँ पर क्लिक करोगे जैसे ही आप देखोगे यहाँ पर, अब आप इसको लिख सकते हो। तो मैं कह सकता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट, और मैं कहूँगा कि एक स्क्रिप्ट जो है वो क्रिएट कर दो। मैं कहूँगा let S C is equal to this, और इसके बाद मैं कहूँगा कि भाई चलो ठीक है, अ, अब S C dot on load, S C dot S R C is equal to S R C, S C dot on load is equal to A N F N. A N F N से क्या होता है, एक एरो फंक्शन बन जाता है। और यहाँ पर जिस तरह से हमने एक एरो फंक्शन दिया हुआ है, हम इस एरो फंक्शन के अंदर कुछ भी कर सकते हैं। हम इस एरो फंक्शन को सीधा ऐसे सेट कर देंगे कॉल बैक, ठीक है, कि भाई इस फंक्शन को कॉल कर दो विद आर्ग्यूमेंट्स हैरी, ठीक है। तो मैंने एक बहुत ही सिंपल सा कॉल बैक दे दिया जिसको मैंने अभी बनाया नहीं है, मैं बनाऊंगा अभी, और इसको मैं बना ही लेता हूँ। तो मैं कहूँगा call back is equal to एक बड़ा सीधा सच्चा फंक्शन जो कि कॉन्सोल डॉट लॉग करता है अपने आर्ग्यूमेंट को, जो भी इसको आर्ग्यूमेंट दिए गए, ठीक है, एंड मे बी अलर्ट भी करता है, बट मैं सिर्फ अभी कॉन्सोल लॉग करूँगा। ये किया मैंने, बहुत ही सिंपल सी चीज़ करी। मैंने कहा कि भाई ऑन लोड ये बना दो और इसके बाद इसको हेड पे अपेंड कर दो। तो मैं कहूँगा document dot head dot append क्या एस सी, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो मैं इसको फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर दूंगा, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर दूंगा, और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, मैं कहूँगा भाई लोड स्क्रिप्ट करो, लोड स्क्रिप्ट करो विद एस आर सी, और एस आर सी में अभी देता हूँ क्या है वो, कौन सी स्क्रिप्ट को हम लोड करना चाहते हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, एक Prism J S C D N करके लिखता हूँ और मुझे यहाँ पर C D N J S में, अ, प्रिज्म जे एस का कोड मिल जाएगा। ठीक, मान लो मैं ये स्क्रिप्ट जो है लोड करना चाहता हूँ, prism dot min dot, J S, मैं इसका जो एस आर सी है वो कॉपी करूँगा और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करूँगा और मैं एक फंक्शन दूंगा जिसका नाम है कॉल बैक, ठीक है, कॉल बैक, ठीक है। मैं टॉगल, अ, वर्ड रैप कर लेता हूँ और जैसे मैं इसको रन करूँगा आप लोग देखना यहाँ पर कि जैसे मैंने इसको रीलोड किया और आप देखो इसको मैं रीलोड कर रहा हूँ, अभी तक फ़िलहाल कुछ नहीं हुआ।
तो मैं देखता हूँ यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है, क्या ये लोड स्क्रिप्ट चला भी कि नहीं चला। तो मैं इसको लोड कर रहा हूँ स्क्रिप्ट को, मैंने कहा S C dot S R C is equal to this, S C dot on load is equal to ये वाला फंक्शन, कॉल बैक हैरी चलना चाहिए और हैरी प्रिंट होना चाहिए था। Let me see what's wrong, Harry print हुआ यहाँ पर, ठीक है। I am inside set time out और ये बाद में हुआ, तो ये हैरी प्रिंट हुआ। तो जैसे ये स्क्रिप्ट लोड हो जाएगी हैरी प्रिंट होगा, आप देख सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पर अपने नेटवर्क को थोड़ा स्लो करूँ, ठीक है, जो कि मैं कर सकता हूँ यहाँ पर क्लिक करके, और मान लो उसको स्लो थ्री जी कर दूँ और मैं इसको रीलोड करूँ, तो आप लोग देखो जैसे ही इसको मैं रीलोड करूँगा, देखो एक एक करके सब कुछ आएगा और यहाँ पर हैरी भी आ गया। It was pretty fast actually. अगर मैं इसको कस्टम बनाऊँ, कुछ बहुत ही स्लो नेट की स्पीड दे दूँ, तो शायद मुझे देखने को मिले कुछ। पर अभी नो थ्रॉटलिंग करते हैं और हम इसको समझते हैं कि जब भी हम इसको चाहेंगे कॉल कर सकते हैं। ये करने का फ़ायदा क्या हुआ आपको, यार ये क्या है, मतलब क्यों मैं कॉल बैक दे रहा हूँ। मान लो आप चाहते हो फंक्शन को ऑन डिमांड रन करना, मतलब मैं चाहता हूँ अपनी मर्जी से, मैं कहूँगा कि यार ये फंक्शन जो कॉल बैक बनाया है फंक्शन, ये इसको दे दो और ये अपने हिसाब से इसको कॉल करेगा, तो हम पास कर सकते हैं, मतलब फंक्शन को एज अ वेरिएबल हम पास कर सकते हैं, कुछ ऐसा समझ लो, बस इतना ही कॉल बैक में। अब क्या होता है, कभी-कभी हमें कॉल बैक के अंदर कॉल बैक, कॉल बैक के अंदर कॉल बैक, कॉल बैक के अंदर कॉल बैक हमें चाहिए होती है। अब मान लो ये भी एक कॉल बैक लेता हूँ, एक और फंक्शन लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, मान लो उसका नाम एफ एन हो और फिर हम एफ एन भी बनाए ऊपर, const F N is equal to ऐसे करके हम बनाए ए एन एफ एन, और मान लो कि ये लेता है कॉन्सोल डॉट लॉग नथिंग, ठीक है, मान लो ये प्रिंट करता है इस तरह से, और, और जो एफ एन है उसको हम यहाँ पे कॉल कर रहे हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि हमने एक कॉल बैक लिखा, कॉल बैक के अंदर हमने एक और कॉल बैक दिया, और ऐसे बहुत सारे फंक्शन हम बनाए जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, हमारा पूरा फंक्शन भर गया। या फिर अगर हम इसको ऐसे ना लिख कर, मैं ज़रा एक नई फाइल आपको बना के दिखाता हूँ। मान लो मैं इसको ऐसे ना करके अगर मैं कहता हूँ भाई कॉल बैक की जगह कॉल बैक दे दो, अब मान लो मैं कहूँ कि भाई मैं ये जो है नहीं बना रहा, मैं, मैं इसको ना यहीं पे डाल दूंगा यहाँ पर, ठीक है, डायरेक्टली मैं इसको डाल दूंगा। अब और मान लो मेरा एफ एन भी मान लो कुछ कॉल बैक ले रहा है, और मान लो इसके अंदर भी कुछ ऐसा है जो कि कॉल बैक ले रहा है, तो कॉल बैक के अंदर डायरेक्टली और कॉल बैक फंक्शंस आते जाएंगे और कॉल बैक फंक्शंस आते जाएंगे। मान लो एफ एन भी कुछ ऐसा ही चल रहा है कि फर्स्ट आर्ग्यूमेंट ले रहा है और फिर दूसरा जो है एक और कॉल बैक आ गया कुछ इस तरह से, ठीक है। अभी इसके अंदर भी कुछ ऐसा ही होता है, मान लो ये डी डी जी नाम के एक फंक्शन को यूज़ करता है, ठीक है, और यहाँ पर क्या होता है कि कुछ भी मैंने लिखा यहाँ पर सेकेंड ए आर जी, और इसके बाद मान लो ये दोबारा से ले लेता है एक और कॉल बैक फंक्शन, ठीक है। तो होगा क्या कि यहाँ पर मान लो मैंने कोड लिखा, कोड पे कोड, कोड पे कोड लिखता जाऊंगा, तो ये जो कोड है मेरा इतना कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा ना एक टाइम पर कि क्या बताऊं कि ये इस तरह से दिखने लगेगा, जिसको हम कॉल बैक हेल कहते हैं, जो कि कुछ इस तरह से दिखेगा। इसको पिरामिड ऑफ डूम भी कहते हैं, ठीक है। तो ये पिरामिड ऑफ डूम बन जाएगा, इसके अंदर ये, इसके अंदर ये, इसके अंदर ये, इसके अंदर ये, और ऐसे बनता चला जाएगा और मैनेज करना डिफिकल्ट हो जाता है। यहाँ पर तो आपको आसान लग रहा होगा मैनेज करना, लेकिन मैं आप लोग को बता दूं कि ये जो कोड है बहुत डिफिकल्ट हो जाता है मैनेज करना, और इसीलिए हम लोग प्रोमिसेस का इस्तेमाल करते हैं। ये जो कॉल बैक का कॉन्सेप्ट है जो कि सेट टाइम आउट भी यूज़ करता है, कोई दिक्कत नहीं है कॉल बैक फंक्शन देने में। हमने ये कॉल बैक फंक्शन ही पास किया है सेट टाइम आउट को। सेट टाइम आउट को हमने एक फंक्शन पास किया और दूसरा टाइम पास किया है, ठीक है। तो ये कॉल बैक फंक्शन हम पास नाम से भी कर सकते थे, हमने डायरेक्टली यहाँ पर लिख दिया। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि कोड हमारा बहुत अच्छी तरह से मैनेज हो तो हम प्रोमिसेस को जो है यूज़ करते हैं। प्रोमिसेस क्या होती हैं मैं आप लोगों को बताता हूँ। आप लोग नोट्स को ज़रूर पढ़ना और इसको समझना, जो मैंने बात बताई है लोड स्क्रिप्ट को भी चला के देखना एक बार आप। और अगर मैंने आपको नहीं बताया, यहाँ पर F N is not defined आ रहा है, मैं देखता हूँ क्या दिक्कत आ रही है। F N is not defined आ रहा है, यहाँ पर मैंने कॉल बैक दिया, एस आर सी दिया, इसको एफ एन दिया, const F N is equal to this. I am not sure ये क्यों आ रहा है error. Script dot J S line number twenty one पे आ रहा है ये error, F N is not defined आ रहा है। ओके, तो F N is not defined इसलिए आ रहा है क्योंकि मैं एफ एन को इसके अंदर डिफाइन करना चाहूँगा। uh, मैंने एक्चुअली एफ एन को पास नहीं किया कॉल बैक में, ठीक है। मुझे इसको एफ एन को पास करना पड़ेगा यहाँ पर इस तरह से, ठीक है, तब जाके ये जो है जाएगा। हाँ, अब ये चल जाएगा, ठीक है। तो ये जस्ट मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ कि हेड के अंदर ये जो स्क्रिप्ट है प्रिज्म जे एस, ये जो है चल चुकी है। और अगर अभी मैं यहाँ पर प्रिज्म लिखूंगा तो ये चल गया है, ठीक है। ये प्रिज्म जो है एक सिंटेक्स हाईलाइटर होता है जो कि मैं CodeWithHarry डॉट कॉम पे भी यूज़ करता हूँ। इससे जो है सिंटेक्स हाईलाइट हो जाता है, बट ये किसी और वीडियो के लिए छोड़ देते हैं टॉपिक। अभी हम यहाँ पर वापस आते हैं JavaScript पे। तो मैंने आप लोगों को बताया पिरामिड ऑफ डूम बन जाता है और बहुत डिफिकल्ट हो जाती है स्क्रिप्ट जो है हैंडल करना, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग प्रॉमिस का इस्तेमाल करते हैं। अब प्रॉमिस क्या है? Solution to the callback hell is promises. Promise is a promise of code execution. अब क्या मतलब हुआ इस बात का? हम क्या करते हैं, जिस तरह से हमें अगर हम चाहें कि यार हमारे कोड का इंतज़ार हो जाए। अब देखो कॉल बैक हम क्यों दे रहे हैं, हम कह रहे हैं कि भाई ये हो जाए तो ये कर लेना, फिर ये हो जाए तो ये कर लेना, इसलिए कॉल बैक दे रहे हैं ना हम। लेकिन अगर हमारे कोड का वेट ही हो जाए तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं है, ठीक है। इसीलिए हम प्रॉमिस का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर प्रॉमिस डॉट जे एस नाम से एक नई फाइल बनाता हूँ और ये स्क्रिप्ट को यहाँ से डिटैच करता हूँ, यहाँ पर प्रॉमिस डॉट जे एस लिख देता हूँ। तो ये स्क्रिप्ट अभी नहीं चलेगी, ये प्रॉमिस चलेगी, ठीक है। अब मैं आप लोग को एक चीज़ और दिखाता हूँ कि आप ना वी एस कोड में स्निपेट्स बना सकते हो। तो अगर आप यहाँ यूज़र स्निपेट्स में जाओगे और यहाँ पर आप अपनी लैंग्वेज का नाम लिखोगे, ये ये चीज़ बहुत सारे लोगों को शायद आती होगी बट करते नहीं है वो, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ आप लोग करो। तो देखो ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है कुछ इस तरह से, प्रिंट टू कॉन्सोल, प्रीफिक्स है लॉग, तो मैं इसको सी लॉग कर देता हूँ। कॉन्सोल डॉट लॉग कुछ इस तरह से आ जाएगा और इसके बाद यहाँ पर आपका कर्सर आ जाएगा, ठीक है। तो ये लॉग आउटपुट टू कॉन्सोल, ये आपका एक स्निपेट है, ठीक है। आप इसके जैसे बहुत सारे स्निपेट्स बना सकते हो। मान लो मैं एक अलर्ट के नाम से बनाऊँ स्निपेट, ठीक है, और मान लो मैं चाहता हूँ कि ये जो अलर्ट नाम का स्निपेट है इसका जो प्रीफिक्स है ठीक है, वो ऑल्ट हो जाए, ठीक है। मान लो मैं चाहता हूँ कि इसका प्रीफिक्स हो जाए ए एल टी, ठीक है, ए एल टी, और मैं चाहता हूँ मान लो कि इसकी जो बॉडी है उसमें जो जो लाइंस होंगी उनको मैं एक एक एंट्री लिखूंगा, और मैं लिखता हूँ अलर्ट, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा डॉलर वन, ठीक है। यानी कि जो कर्सर पहला आएगा मेरा वो यहाँ पर आएगा, और मैं आपको भी चला के दिखाऊंगा तो और क्लियर हो जाएगा आप लोगों को, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पर कॉमा लगाऊंगा और मैं सेमी कॉलन भी लगा दूंगा अलर्ट वन के बाद। अभी मैं यहाँ पर कॉमा लगाऊंगा और कॉमा लगाने के बाद इनफैक्ट मैं I hope इसको सही लिख रहा हूँ, हाँ मैं इसको सही लिख रहा हूँ। और मैं कॉमा लगाने के बाद यहाँ पर लिख दूंगा डॉलर टू, तो जो मेरा कर्सर है वो यहाँ पर आ जाएगा इसके बाद, ठीक है। और मैं फिर इसको इस तरह से बंद कर दूंगा। I am not sure कि ये इस तरह से क्यों आ रहा है। ओके, मैंने यहाँ पर कोलन नहीं लगाया इसलिए ऐसे आ रहा है, अभी सही है, ठीक है। तो ये दो स्निपेट्स मैंने बना लिए। अब अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ ऑल्ट, ठीक है, I am not sure ये क्यों नहीं आ रहा है, ए एल टी मैंने लिखा, ओके, तो JavaScript डॉट जेसन में मैंने ये सब चीज़ें ऐड करी, इसमें डिस्क्रिप्शन भी मैं ऐड करूँगा। और ये मैंने प्रिंट टू कंसोल बना लिया, एक मैंने अलर्ट बना लिया। ओके, तो मैंने यहाँ पर कोलन नहीं लगाया, ये गलती मैंने ये करी है। अलर्ट, I hope सब कुछ सही है अभी। uh, अगर मैं ए एल टी दबाऊँ यहाँ पर और एंटर दबाऊँ तो ये देखो मेरा यहाँ पर मैंने लिखा हैरी, और टैब दबाऊँगा तो मेरा कर्सर यहाँ नई लाइन पे आ जाएगा, ठीक है। तो आप देखो ये डॉलर टू मैंने लिखा इसलिए कर्सर मेरा नई लाइन पे आया, ठीक है। और अगर मैं चाहूँ तो इस तरह के बहुत सारे स्निपेट्स बना सकता हूँ। अगर मैं सी लॉग लिखूँ मान लो तो ये कॉन्सोल पे लॉक कर देगा, और मैं हैरी is good कर दूंगा, या मैं लिख दूंगा this is promises और टैब दबाऊंगा तो मेरा कर्सर नीचे आ जाएगा, क्योंकि मैंने अपनी जो दूसरी लाइन लिखी है उसमें लिखा है कि बस कर्सर यहाँ पर दे दो। अगर मैं कुछ लिखने के बाद चाहता हूँ कर्सर वहाँ पर आए, वो भी आ सकता है। तो जहाँ पर मैं लिखूंगा वहाँ पर अगली लाइन में कर्सर आ जाएगा। तो मैंने एक नई लाइन बनाई है, यहाँ पर दो लाइन बनाई है। बॉडी के अंदर जो जो एंट्रीज हैं वो लाइन्स हैं, line number one, line number two. Cursor पहले लाइन नंबर वन पे आएगा फिर टू पे आएगा। अगर मैं डॉलर वन यहाँ पर कर दूँ और डॉलर टू यहाँ पर कर दूँ तो आपको दिखाता हूँ कि क्या होगा। फिर आप सी लॉग अगर लिखोगे ना तो पहले कर्सर नीचे आएगा। शायद मैंने इसको सेव किया नहीं, वो मैंने ट्वेंटी वन कर दिया गलत गलती से, मैंने यहाँ पर इसको वन करना चाहिए था। मैं इसको सी लॉग करूँगा तो देखो कर्सर पहले नीचे आया, मैंने हैरी लिखा, टैब दबाया, फिर ऊपर आया, ठीक है। तो ये चीज़ यार आपको मैं इसको वापस से रिवर्ट कर दूंगा, डॉलर टू यहाँ पर, डॉलर वन यहाँ पर, ये आना चाहिए यार आपको, ठीक है। ये स्निपेट्स बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको ज़रूर से आने चाहिए। तो यहाँ पर मैंने this is promises लिख दिया, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा, आप लोगों को प्रॉमिस के बारे में बताऊँगा। प्रॉमिस का मतलब होता है प्रॉमिस ऑफ कोड एग्जीक्यूशन, और इसमें मैं डॉट then और डॉट कैच करके या तो इसको मैं इसके सेटल होने के बाद मैं चाहूँगा कि या तो ये रिजॉल्व होगी या रिजेक्ट होगी। अब क्या मतलब है इस बात का, ये मैं करके ही आपको बताता हूँ। तो मान लो मैंने यहाँ पर लिखा prom one is equal to new promise, और मैं यहाँ पर लिखूँगा, अब दो फंक्शंस ये लेगी, एक लेगी रिजॉल्व, एक लेगी रिजेक्ट, ठीक है। ये दो फंक्शन लेगी, न्यू प्रॉमिस लिखा मैंने और मैंने रिजॉल्व रिजेक्ट लिखकर एक इसको फंक्शन दे दिया कुछ इस तरह से, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, कोई काम कर सकता हूँ और वो काम करने के बाद इसको रिजॉल्व कर सकता हूँ। जैसे कि मान लो मैं कह दूँ कि यार सेट टाइम आउट, ठीक है, और मैं यहाँ पर चाहता हूँ थ्री थाउज़ेंड, ठीक है। और मैं यहाँ पर फिर लिख दूँ console dot log yes I am done, और इसके बाद मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर रिजॉल्व, यानी कि काम हो गया मेरा, ठीक है। तो मैं लिख दूंगा यस I am done और रिजॉल्व, मान लो मैंने हैरी लिखा तो ये हैरी की वैल्यू जो है वो मिल जाएगी मुझे। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ प्रॉम वन डॉट then, और मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ कुछ इस तरह से कंसोल डॉट लॉग ए ये ले सकता हूँ। अब क्या मतलब है इस चीज़ का, जल्दी से आप लोग को समझाता हूँ। तो यहाँ पर क्या होता है कि न्यू प्रॉमिस जो कि प्रॉमिस कंस्ट्रक्टर है उसको आप दो चीज़ें देते हो, एक तो रिजॉल्व होगी तब क्या होगा, रिजेक्ट, सॉरी रिजॉल्व कब होगी और रिजेक्ट कब होगी। तो आप रिजॉल्व चला दोगे जब भी आपको इसको रिजॉल्व करना है, रिजेक्ट चला दोगे जब भी आपको इसको रिजेक्ट करना है। जैसे कि मैं चाहता था कि जब ये सेट टाइम आउट चल पड़े तब ये प्रॉमिस रिजॉल्व हो जाए और इस प्रॉमिस की छुट्टी हो जाए, यानी कि ये प्रॉमिस रन हो चुकी है, काम खत्म, ठीक है। फिर मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा प्रॉम वन डॉट then, यानी कि जैसे ही प्रॉमिस वन मेरी रिजॉल्व हो जाए तब क्या करो, कॉन्सोल डॉट लॉग कर दो वो वैल्यू जिसके साथ ये रिजॉल्व हुई है, ठीक है। तो अगर मैं कुछ इस तरह से करूँगा और मैं ओके कर रहा हूँ यहाँ पर, ये अलर्ट पता नहीं क्यों दिखा रहा है, this is promises यहाँ पर आया, ठीक है। और आप देखो ये कॉन्सोल लॉग हुआ, यस I am done और हैरी प्रिंट हो गया। क्यों हुआ है हैरी प्रिंट? क्योंकि मैंने कहा था कि इसको रिजॉल्व कर दो हैरी वैल्यू के साथ, तो ये जो फंक्शन है ये मुझे हैरी देगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने प्रॉमिस डॉट then किया, मैंने कहा यार ये प्रॉमिस जब रिजॉल्व हो जाए तब आप क्या करो कि हैरी को जो है ये कर दो, ठीक है। मोस्ट ऑफ द केसेस में हम क्या करते हैं कि जब हम नेटवर्क रिक्वेस्ट मारते हैं तो हम नेटवर्क रिक्वेस्ट का इंतजार करते हैं, हम कहते हैं यार नेटवर्क रिक्वेस्ट का वेट करते हैं, जैसे ही नेटवर्क रिक्वेस्ट हमारी हो जाएगी फिनिश, हम क्या करेंगे कि प्रिंट कर देंगे। किसको प्रिंट कर देंगे? नेटवर्क के अंदर जो भी हमारा डेटा है उसको प्रिंट कर देंगे। तो ये उसके लिए इस्तेमाल होता है। ये तो मैंने डमी प्रॉमिस आपको बना के दिखाई है, जस्ट आपको ये बताने के लिए कि आप खुद की प्रॉमिस बना सकते हो, जब भी आप उसको चाहो रिजॉल्व कर सकते हो, जब भी चाहो उसको रिजेक्ट कर सकते हो। मोस्ट ऑफ द केसेस में आपको खुद की प्रॉमिस बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग प्रॉमिस को जो है रन करोगे, ऑलरेडी आपको प्रॉमिसेस मिलेंगी, आप डॉट then का यूज़ करोगे, डॉट कैच का यूज़ करोगे, ठीक है। अब मान लो for some reason, for some reason मैं कहता हूँ कि भाई एक रैंडम नंबर जनरेट करो, ठीक है, एक रैंडम नंबर जनरेट करो, let A is equal to, मैं कहता हूँ मैथ डॉट रैंडम, और मैं कहता हूँ कि if a, if a is less than zero point five, अगर तो आप क्या करो, रिजेक्ट करो वहीं के वहीं इस प्रॉमिस को और कहो कि no random number was not supporting you, ठीक है। सपोर्ट में डबल पी आता है। तो अब अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाऊँ तो ये प्रॉमिस रिजेक्ट हो जाएगी। तो अगर मैं अभी आपको इसको रिफ्रेश कर करके दिखाऊँ तो देखो दो सेकंड के बाद ये प्रॉमिस रिजेक्ट हुई और देखो no the random number was not supporting you, यहाँ पर ये एरर आ गया, ठीक है। और इसके बाद इसने यस I am done को जो है चला दिया। लेकिन मैं चाहता हूँ कि यस I am done ना चले इस केस में, अगर ये रिजेक्ट हो रही है तो मैं यहाँ पर एल्स करूँगा और एल्स के अंदर इस कोड को डाल दूंगा। अब बहुत सारे लोगों को ये समझ में नहीं आएगा, वो कहेंगे यार ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया। मैं कहूँगा आप नोट्स डाउनलोड करो और one step at a time पढ़ो नोट्स को और समझो इस चीज़ को जो मैंने करा है उसको साथ में करो, सिर्फ देखो मत। बहुत सारे लोग सिर्फ देखते हैं वो भी फ़ोन में और फिर कमेंट करते हैं कि भाई फॉन्ट छोटा है।
जूम करके बनाया करो वीडियो। और बहुत सारे लोग तो ये भी कहते हैं कि भाई जहाँ पे चल रहा है कोड उतनी जगह पे जूम करके बनाया करो वीडियो। भाई लैपटॉप में देखो, अगर लैपटॉप है तो फ़ोन में तभी देखो जब आपके पास लैपटॉप नहीं है। और अगर फ़ोन में देख भी रहे हो, फ़ोन में कोडिंग नहीं होती है यार, ठीक है, नहीं होती है, आपको कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ती है, पूरी कोडिंग नहीं होती है। हाँ आप थोड़ा बहुत कर सकते हो काम, बट एक लिमिट में ही, ठीक है, सब कुछ नहीं होता फ़ोन में। तो इसलिए अगर फ़ोन में काम कर रहे हो तो लैपटॉप लेने का प्लान कर लो जल्दी से जल्दी, तभी आपका कुछ हो पाएगा। अब यहाँ पर आप देखो कि yes I am done resolve Harry, यहाँ पर मैंने जो है uh, इसको प्रिंट कर दिया। अब मैं ये कैसे पता लगाऊंगा कि ये जो प्रॉमिस है ये एरर दे रही है। अब देखो मैंने इसको रीलोड किया यहाँ पर, तो देखो एरर आ रहा है। Fifty percent of the time मुझे एरर देखने को मिलेगा। दिखाता हूँ आपको, ये देखो एरर देखने को मिला। मैं चाहता हूँ कि एरर इस तरह से ना आए, इस एरर को कैच किया जाए। तो मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा prom one dot then this, और मैं कह दूँगा डॉट कैच इसी के साथ साथ, ठीक है। और मैं कहूँगा कि यार अगर एरर आया तो क्या करो, कॉन्सोल डॉट लॉग कर दो उस एरर को, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये कॉन्सोल लॉग हो गया। इस बार एरर आपके कॉन्सोल में देखने को नहीं मिलेगा। आपका ट्राई यही होना चाहिए कि आपके कॉन्सोल में एरर ना मिले। तो देखो यहाँ पर ये no promise was not, random number was not supporting you, ये देखने को मिला मुझे। लेकिन अगर मैं इसको अब चलाऊंगा तो देखो दो या तीन सेकंड के बाद जितना भी डिले मैंने डाला हुआ है, yes I am done Harry आ गया। तो या तो कोई नेटवर्क रिक्वेस्ट रिजेक्ट हो सकती है या वो चल सकती है, सक्सेसफुल हो सकती है। सक्सेसफुल हुई तो आप क्या चाहोगे कि उसका डेटा आ जाए, तो आप ये डॉट देन फंक्शन यूज़ करोगे, वरना आप डॉट कैच यूज़ करोगे एरर को हैंडल करने के लिए। डॉट कैच, बहुत सारे लोग कहते हैं मेरे कोड में तो एरर आएगा ही नहीं, मैं सही से लिखूंगा तो मैं डॉट कैच लगाता ही नहीं हूँ। नहीं, अनएक्सपेक्टेड सिनेरियोज आपको दिमाग में रखने होंगे। जैसे कि अगर आपका नेट चला गया, यूज़र कुछ कर रहा था, नेट चला गया उसका, तो उसको एरर मिलेगा, आपके सर्वर से वो कनेक्ट हो नहीं पाएगा। या फिर आपका सर्वर मान लो डाउन हो गया, ये भी पॉसिबिलिटी लेके चलो कि यार मेरा बैकएंड डाउन हो गया तो यूज़र्स को क्या देखने को मिलेगा। तो कम से कम यूज़र्स को ये देखने को मिलना चाहिए कि हाँ भाई we are working on a fix, our systems are not working, please wait after three minutes. तो यूज़र कहेगा हाँ भाई चलो ठीक है, या फिर ये कह दो हमारी site is under maintenance, maintenance में चलेगी साइट, तो कम से कम जो यूज़र है आपका वो ठंडा पड़ जाएगा, हाँ भाई ठीक है, चेक हो रही हैं चीज़ें, सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये होती है प्रॉमिस। इसका क्या काम है ये तब तक आपको पता नहीं चलेगा जब तक हम प्रोजेक्ट नहीं बना लेते। बहुत ही रॉ बोल रहा हूँ, बहुत ही हार्श बोल रहा हूँ, झूठे दिलासे नहीं दे रहा हूँ, पूरा सही से ये तभी आपको समझ में आएगा जब प्रोजेक्ट्स बनाएंगे। लेकिन अभी इसको एज अ थ्योरी आप जो है वो समझो, क्योंकि काम आने वाली है आपके बहुत, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को कंज्यूमर्स के बारे में बता ही दिया कि डॉट देन और डॉट कैच क्या होते हैं। डॉट देन आप इस तरह से जो है एक फंक्शन लेगा सबसे पहले, जो कि जब सब कुछ चलेगा तब क्या करना है, और दूसरा फंक्शन लेगा कि एरर आया तब क्या करना है, ठीक है। आप एरर को डॉट कैच करके भी हैंडल कर सकते हो। मैंने यहाँ पर आप लोगों को डॉट देन करके सिखाया कि भाई एक प्रॉमिस जब रिजॉल्व हो जाती है डॉट देन करके किस तरह से आप लोग उसको जो है चलाओगे। तो ये नोट्स आप लोग पढ़ना, आप लोग को और क्लियरली समझ में आएगा। प्रॉमिस डॉट फाइनली जो होता है वो कुछ जनरल क्लीनअप्स करने के लिए जो है यूज़ होता है कि मान लो आप चाहते हो कि फाइनली जो है आप अपनी सारी फाइल्स वगैरह क्लोज कर दो जो कि आपने खोली थी, तो आप प्रॉमिस डॉट फाइनली का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अब बात करेंगे प्रॉमिस चेनिंग की।
हम प्रोमिसेस को चेन कर सकते हैं और जो रिजॉल्व वैल्यूज़ हैं उनको एक दूसरे में पास करा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लो मैं एक पी नाम की प्रॉमिस है उसमें डॉट then लगाता हूँ और मैं कहता हूँ कि यार ये फंक्शन जो है वो चल जाए, जो कि है अलर्ट कर रहे हैं हम और रिटर्न कर रहे हैं टू को। और अगर मान लो यहाँ पर एक और प्रॉमिस टू को मैं रिटर्न कर रहा हूँ तो मैं डॉट then कर सकता हूँ और फाइनली क्या है, जब वो प्रॉमिस रिजॉल्व हो जाए तब मैं ये देख सकता हूँ कि क्या मुझे करना है और इस तरह की चेनिंग चलती रहेगी। यहाँ पर तो मैं एक वैल्यू रिटर्न कर रहा हूँ बट ये टू की जगह एक प्रॉमिस हो सकता था जो कि पी टू होती मान लो, ठीक है। तो अगर पी टू एक प्रॉमिस है तो वो रिजॉल्व होगी, तब यहाँ पर जो है ये डॉट then चलेगा एंड सो ऑन, जितनी भी प्रॉमिसेस आप चाहो रिजॉल्व करवा सकते हो। तो यहाँ पर the idea is to pass the result through the chain of dot then handlers, ठीक है। तो सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ पर I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया है। अगर मैं यहाँ पर डॉट then dot then करके एक ही प्रॉमिस पे अलग अलग हैंडलर्स लगाऊं तो ये सब इंडिपेंडेंटली रन करेंगे। इस हैंडलर वन का इस हैंडलर टू से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये हम कर सकते हैं, मल्टीपल हैंडलर्स अटैच कर सकते हैं एक प्रॉमिस से। अब इसके बाद प्रॉमिस एपीआई के कुछ मेथड्स जो कि मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखो प्रॉमिस डॉट ऑल जो है वो क्या करेगा कि सारे प्रॉमिसेस के रिजॉल्व होने का वेट करेगा, ठीक है, और रिटर्न करेगा एरे उनके रिजल्ट्स के साथ, ठीक है। मैं आप लोगों को इसका एग्जांपल करके दिखाता हूँ। मान लो यहाँ पर एक प्रॉम वन मैंने बनाई और मान लो एक प्रॉम टू बनाता हूँ मैं, ठीक है, एक प्रॉम टू बनाऊंगा मैं और मैं प्रॉम थ्री प्रॉम फोर भी बना सकता हूँ। और मैं ज़रा टाइम इसका कम कर दूंगा, मान लो एक सेकंड करता हूँ इसका और इसको हैरी टू पर रिजॉल्व कर दूंगा और यस I am done to कर दूंगा यहाँ पर, no random number was not supporting you two कर दूंगा इसको यहाँ पर। और आप लोग यहाँ पर देखो कि जब मैं प्रॉमिस वन डॉट then कर रहा हूँ, मैं ये हटाऊंगा और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, मैं कहूँगा प्रॉमिस डॉट ऑल और मैं यहाँ पर एक एरे दूंगा प्रॉम वन और प्रॉम टू, ठीक है। और ये एक नई प्रॉमिस होगी पी थ्री, ठीक है। और मैं यहाँ पर पी थ्री पे then लगाऊंगा, मैं यहाँ पर कहूँगा पी थ्री डॉट then और मैं यहाँ पर एक फंक्शन लगा दूंगा और मैं कहूँगा कंसोल डॉट लॉग ई, ठीक है। तो जो मैंने पहले लगाया था डॉट then वाला फंक्शन वो मैं यूज़ कर सकता था वैसे, बट कोई बात नहीं, मैं दोबारा लिख लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। और मैं कह सकता हूँ कि console dot log E R R, ठीक है। तो इन दोनों में से जो भी पहले चल जाए वो यहाँ पर आप लोग को दिखेगी, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर कि मैं इसको रीलोड करूँ अगर, तो ये कह रहा है कि E R R is not defined, let me see, okay. तो यहाँ पर भी मुझे ई आर आर करना पड़ेगा, तो मैं इसको अभी रीलोड करूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यस I am done to आया, यस I am done आया, और जब दोनों प्रोमिसेस रिजॉल्व हो गई तब उनकी वैल्यूज़ यहाँ पर आ गई, क्योंकि मैंने इन दोनों प्रोमिसेस को रिजॉल्व किया था, एक को किया था हैरी टू वैल्यू से और एक को किया था हैरी वैल्यू से, ठीक है। तो दोनों प्रोमिसेस जब रिजॉल्व होंगी तब ये आएगा। मान लो मैंने इसको रीलोड किया और ये वाली प्रॉमिस रिजॉल्व नहीं हुई इस बार, तो ये यहीं पर रुक जाएगा और ये यस I am done हो गया, लेकिन ये रिटर्न नहीं करेगा वैल्यू से क्योंकि एक प्रॉमिस जो है वो रिजॉल्व नहीं हो पाई।
मैं दोबारा इसको रीलोड करूँगा और मैं ट्राई करूँगा कि क्या दोनों प्रोमिसेस की वैल्यूज रिजॉल्व हो रही हैं। हाँ, दोनों रिजॉल्व हो रही हैं, तो ये मुझे दोनों की वैल्यूज़ दे देगा। तो यहाँ पर शर्त यह है कि दोनों जो प्रोमिसेस हैं वो रिजॉल्व होनी चाहिए। प्रॉमिस के सेटल होने का क्या मतलब है? सेटल होने का मतलब है या तो रिजॉल्व होगी या रिजेक्ट होगी, ठीक है, इन दोनों में से एक होगी। रिजॉल्व होने का मतलब है कि एक वैल्यू मिलनी चाहिए बिना एरर के, ठीक है। तो ये रिजॉल्व होने में और सेटल होने में डिफरेंस है। मेरी बात को दोबारा सुनना जो मैंने बोला है, रिजॉल्व होने में और सेटल होने में क्या डिफरेंस है, क्योंकि दोनों में दोनों में डिफरेंस है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका जानना। तो दोबारा से सुन लेना अगर समझ में नहीं आया तो। प्रॉमिस डॉट ऑल सेटल्ड क्या है कि भाई कोई भी कुछ भी आ जाए रिजल्ट, ठीक है, अब वो रिजॉल्व हो रिजेक्ट हो हमें कुछ नहीं पता, लेकिन भाई चल पड़े दोनों प्रोमिसेस, तब आपको क्या यूज़ करना है, ऑल सेटल्ड, ठीक है। ऑल सेटल्ड आप लोग यूज़ करोगे तो क्या होगा, चाहे रिजॉल्व हो या रिजेक्ट हो, आपको दोनों के स्टेटस और रीज़न मिल जाएंगे, ठीक है, या फिर स्टेटस और वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर स्टेटस और वैल्यू दोनों की आपको मिल जाएगी। तो आप देखो यहाँ पर मैंने इसको रिलोड किया और फाइनली आपको दोनों प्रोमिसेस की स्टेटस और वैल्यूज़ मिल जाएंगी। फुलफिल हो गई तो स्टेटस और वैल्यू मिलेंगी, और अगर रिजेक्ट हुआ तो रीज़न मिल जाएगा वैल्यू की जगह, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये वाली रिजेक्ट हो गई, no random number was supporting you to जो है ये रीज़न था, ये एरर थ्रो हुआ था, ठीक है, सिंपल है। तो हमने प्रॉमिस डॉट ऑल देखा, प्रॉमिस डॉट ऑल सेटल भी देख लिया। प्रॉमिस डॉट रेस क्या होता है, ये क्या है, रेस लगवा रहे हैं हम प्रॉमिसेस की सारी, जो भी वैल्यू प्रॉमिस रिजॉल्व सेटल हो गई उसका रिजल्ट या एरर जो है वो आउटकम बन जाएगा, ठीक है। तो हम एक तरह से रेस लगवा रहे हैं प्रॉमिसेस की। तो अगर मैं यहाँ पर कह दूँ प्रॉमिस डॉट रेस, तो आप देखो पहली कौन से रिजॉल्व होगी, सिंपल सी बात है, प्रॉमिस टू रिजॉल्व होगी, तो यहाँ पर प्रॉमिस टू जो है आपको मिल जाएगा। यहाँ पर यस हैरी टू आ गया, yes I am done to आ गया, ठीक है। तो इन दोनों प्रोमिसेस की रेस करवाएंगे तो जो अब ना कभी कभी पता नहीं होता है, मैं जैसे मान लो दो नेटवर्क कॉल्स में अगर मार रहा हूँ, एक गूगल डॉट कॉम को मार रहा हूँ, एक कोई दूसरी एपीआई को मार रहा हूँ, कौन सी तेज़ है भाई, दोनों में से कोई भी हो सकती है। मान लो मुझे मेरे पास एक इमेज को डाउनलोड करने के पांच लिंक है और मैं चाहता हूँ कि भाई पांचों में से जो भी पहले आ जाए नेटवर्क जो भी चल रहा है बढ़िया वो मुझे मिल जाए, तो मैं प्रॉमिस डॉट रेस का इस्तेमाल करूँगा, पांचों में से जो प्रॉमिस पहले रिजॉल्व हुई वो इमेज दिखा दूंगा, ठीक है, सिंपल है। प्रॉमिस डॉट एनी क्या है, waits for the first promise to fulfil and its result become the output, मतलब रिजेक्ट नहीं होनी चाहिए, ये फुलफिल होनी चाहिए, ठीक है, यानी कि रिजॉल्व होनी चाहिए प्रॉमिस। अगर वो रिजॉल्व होती है तो क्या होगा, आप लोग को वो वैल्यू मिल जाएगी जो सबसे पहले रिजॉल्व होगी, ठीक है। अगर सब रिजेक्ट हो गई तो क्या होगा, ये एक एग्रीगेट एरर थ्रो कर देगा। तो ये खुद ट्राई करो आप लोग प्रॉमिस डॉट एनी। फिर इसके बाद प्रॉमिस डॉट रिजॉल्व, और इसको ना मल्टीपल वैल्यूज़ के साथ ट्राई करना। मैंने प्रॉम वन प्रॉम टू के साथ किया है, prom one prom two prom three prom four prom five तक कम से कम ट्राई करना इसको, ठीक है, बढ़िया। प्रॉमिस डॉट रिजॉल्व क्या है कि makes a resolve promise with the given value, यानी कि आप चाहते हो कि एक रिजॉल्व प्रॉमिस बन जाए, तो ये कुछ ऐसी एक वैल्यू देगा कि यार कुछ ऐसा प्रतीत कराएगा कि जो प्रॉमिस है, ये जो वैल्यू है एक रिजॉल्व प्रॉमिस से आई है, ठीक है, यानी कि ये पूरा एक रिजॉल्व प्रॉमिस को रिटर्न करेगा कि एक प्रॉमिस थी और रिजॉल्व हो गई, ऐसा प्रतीत कराएगा। Same for promise dot reject भी है, ठीक है, ये कुछ ऐसा प्रतीत कराएगा कि रिजेक्टेड प्रॉमिस थी और इस एरर के साथ रिजेक्टेड प्रॉमिस थी, ठीक है। तो अगर आपको डायरेक्टली एक रिजल्टेड रिजेक्टेड प्रॉमिस बनाना है तो आप बना सकते हो ये यूज़ करके, ठीक है।
आप लोग अपनी अपनी कस्टम प्रोमिसेस पे इसको ट्राई करना और अगले वीडियो में हम लोग एसिंक अवेट को देखने वाले हैं। अब ये जो प्रॉमिस का कॉन्सेप्ट है, कॉल बैक का कॉन्सेप्ट है, अगर आप लोगों के लिए नया है मैं चाहूँगा आप लोग नोट्स को पढ़ें। अगर आपको वीडियो देखने के बाद भी समझ में नहीं आया तो मैं कहूँगा नोट्स को पढ़ें और दोबारा से वीडियो को देखें। और जब मैं बोल रहा हूँ ना चीज़ें तब ना करें उसको। अगर आप कोड नहीं लिख रहे हो ना, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ समझ में नहीं आएगा। अगर आप इसको पहली बार पढ़ रहे हो और मैंने और आपने कोड नहीं लिखा तो आपको समझ में नहीं आएगा, ये मैं आपको इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। और अगर आपने कोड लिखा और समझ में आ जाए आपको तो हाँ दैट इज़ समथिंग कि मैं आपको बिलीव करूँगा अगर आप मुझे बताओगे, क्योंकि बिना कोड लिखे नहीं आएगा समझ में यार ये सब। खुद से लिखो, नोट्स को डाउनलोड करो, पीडीएफ निकलवाओ, जेरोक्स सेंटर पे थोड़ा बहुत खर्चा करो, एक पिज़्ज़ा कम खा के कुछ पैसे बचाओ, और ये जो या फिर जंक फूड जो भी खाते हो, पिज़्ज़ा नहीं भी खाते हो तो ये जो नोट्स हैं इनकी प्रिंट आउट निकलवा के कुछ अपना भला करो और ये Sigma web development playlist को एक्सेस करो और यहाँ क्लिक करके स्टार करो, बुकमार्क कर लो इसको। और एक काम मेरे लिए भी करो यार, फर्स्ट वीडियो में जाकर रिव्यू कर दो इस कोर्स को कि ये कोर्स कैसा है, पाँच में से स्टार इसको दोगे आप तो दिल से अच्छा लगेगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.